Hello friends, welcome to my channel. I am manoj kumar. और दोस्तों आज देखने वाले हैं कि किसी भी अपनी बनी हुई report को या किसी पेज को अपने ही बनाए हुए dashboard के ऊपर किस तरीके से एज ए hyperlink हम क्रिएट कर सकते हैं। लास्ट वीडियो के अंदर आपने देखा था कि अपनी बनी हुई किसी report को हम अपने स्प्रिंग बोर्ड पे किस तरीके से अटैच करते हैं। तो आज बिल्कुल उसका दूसरा तरीका देखने वाले हैं कि report मेरी बीआई के अंदर बनी हुई है, अब मुझे अपनी बनी हुई report को स्टैटिक लिंक के थ्रू अपने किसी hyperlink के थ्रू अपने किसी dashboard पर अटैच करना है और फिर उस report को चलाने के लिए मुझे कहीं और नहीं जाना है, मैं सिंपली उस लिंक पे क्लिक करूँगा और उस लिंक पे क्लिक करते ही मेरी जो report है वो मेरी रन हो जाएगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए कैसे hyperlink क्रिएट करते हैं अपने fusion के, fusion के अंदर किसी पर्टिकुलर report के लिए या किसी पर्टिकुलर पेज के लिए, बिल्कुल ये देखते हैं। सबसे पहले बिना टाइम वेस्ट किए हुए लॉगिन कर लेते हैं अपनी fusion की विंडो पर। तो ये मेरा एक यूज़र नेम और पासवर्ड है, इससे मैं लॉगिन कर जाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैं अपने होम पेज पर जो है लॉगिन कर गया हूँ। ग्रीटिंग भी मुझे यहाँ पर मिल गया है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे क्योंकि hyperlink क्रिएट करना है, बट ऑब्वियस है कि कुछ भी क्रिएट करना है, कुछ भी डेवलप करना है, कुछ भी नेविगेशन में चेंज करना है, कुछ अपने लेआउट में चेंज करना है, कुछ अपनी कलरिंग में चेंज करना है, तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि सबसे पहले बनाना होता है हमें क्या, सैंड बॉक्स। तो सैंड बॉक्स बनाने के लिए आप सभी लोगों को ध्यान होगा कि हम कहाँ जाते हैं, हम जाते हैं कॉन्फ़िगरेशन के अंदर। कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जाते हैं, सैंड बॉक्स पे क्लिक की रिक्वायरमेंट के हिसाब से किस किस चीज़ के लिए हम क्रिएट करने वाले हैं उसके लिए वहाँ पर सैंड बॉक्स को क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक सैंड बॉक्स क्रिएट कर लेता हूँ। सैंड बॉक्स क्रिएट करने के लिए मुझे एक्चुअली दो चीज़ चाहिए, क्या, page integration and page composer, मुझे दो चीज़ चाहिए और इन दोनों चीज़ों को लेकर के मैं यहाँ पर एक सैंड बॉक्स क्रिएट करूँगा। तो यहाँ पर सैंड बॉक्स का नाम भी हम थोड़ा ईजी रख लेंगे सो that हम इजीली आइडेंटिफाई कर पाएँ। आज के हिसाब से रख लेते हैं, तो मैं रख लेता हूँ लेट से ये रख दिया है, टेस्टिंग रख लेते हैं क्योंकि हम टेस्टिंग कर रहे हैं, या hyperlink इसका नाम रख लेते हैं, ये रख लिया है। क्रिएट और एंटर कर देते हैं दोस्तों।
इन दोनों चीज़ों के साथ इस नाम से मेरा एक क्या है, एक मेरा सैंडबॉक्स बन जाएगा, जिसके अंदर दोनों की दोनों चीज़ें जो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट की हैं, इन दोनों के फीचर, इन दोनों पे जो चेंजेस करूँगा वो मेरे चेंजेस मेरे इस यूज़र पे रिफ्लेक्ट करेंगे, जिस तरीके की प्रॉपर्टी मैं सेट करूँ। तो सैंडबॉक्स बन गया है कि नहीं बन गया, ये चीज़ मुझे इस येलो बार से क्लियरली पता लग जाती है कि इस नाम से मेरा सैंडबॉक्स बन गया है। क्या-क्या चीज़ें हमने ली हैं, page integration and page composer लिया है। तो दोस्तों अब चलते हैं अपनी एक्टिविटी की तरफ। तो hyperlink क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मुझे चाहिएगा दोस्तों क्या, अपनी किसी report का जिसको मैं अटैच करने वाला हूँ उसका स्टैटिक लिंक। तो स्टैटिक लिंक जो है वो मैंने ऑलरेडी निकाल के रख लिया यहाँ पे नोटपैड पर, स्टैटिक लिंक है और ये मेरी दूसरी report का। तो किसी एक report को हम अटैच करके देख लेंगे और उसी से अपनी चीज़ को अचीव करने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं अपनी fusion की विंडो पर। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे जाना है दोस्तों, कहाँ पर, सबसे पहले मुझे जाना है एडिट पेज के ऊपर, created after creation of sandbox. Sandbox create करने के बाद मुझे इस वाले अपने लिंक पे क्रिएट करना है। जैसे ही इस लिंक पे क्रिएट करूंगा दोस्तों, यहाँ पर आप देखोगे कुछ आपकी ये एडिटिंग टाइप का कुछ एक और टैब्स जो है येलो के नीचे खुल जाएंगे। अब आपको कहाँ पे लगाना है hyperlink, hyperlink लगाना है मुझे अपने dashboard पे। तो सबसे पहले यहाँ से भी पहले मैं लेके चलता हूँ आपको dashboard पे। तो dashboard पे जाने के लिए आप नेविगेटर के थ्रू भी जा सकते हैं या अपने जो, अ, कहाँ पर आपने अपना dashboard लगाया हुआ है वहाँ पे भी जा सकते हैं। तो मैंने अदर्स के अंदर अपना dashboard लगाया हुआ है। ये देखिए दोस्तों, अदर्स के अंदर माई dashboard आपको दिख रहा है। सिंपली माई dashboard पे क्लिक करूंगा और मैं एक पेज पर यहाँ पर आ जाऊंगा। जैसे ही माई dashboard वाले पेज पे आता हूँ, देखिए ये कुछ एक ऑप्शंस ऐड कंटेंट और ये स-, कुछ कुछ एक ये ब्लैक कलर के ऑप्शंस जो है ये यहाँ पर मुझे इनेबल्ड दिखने लगते हैं आफ्टर दिस एक्टिविटी. जब मैं किस पे क्लिक करता हूँ, जब मैं क्लिक करता हूँ अपने इस वाले ऑप्शन पे एडिट पेज पर। तो अब चलते हैं, मुझे क्या करना है, ऐड कंटेंट करना है। तो ऐड कंटेंट पे जैसे ही क्लिक करूंगा एक पॉपअप छोटी सी विंडो खुलेगी जिसके अंदर मुझे क्या लेना है, मुझे कंपोनेंट सेलेक्ट करना है। कौन सा, hyperlink वाला कंपोनेंट। तो यहाँ पे मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं है, एक hyperlink मुझे क्रिएट करना है। hyperlink में सिंपली क्या होगा, हम आपने देखा होगा कंट्रोल के साथ अगर किसी भी लिखे हुए कैरेक्टर के ऊपर अपना कर्सर लेके जाते हैं तो वो एक सेपरेट विंडो में मेरे को कुछ एक वेब बेस्ड पेज खोल के दे देता है या कोई जो भी कुछ होता है वो खोल के दे देता है। तो hyperlink क्रिएट करने वाले ऐड पर सिंपली सीधे सीधे क्लिक करता हूँ। जैसे ही ऐड पे क्लिक करूंगा दोस्तों, यहाँ ऐड कंटेंट के नीचे आपको देखना चाहिए, देखिए यहाँ पर एक, यहाँ पर ये hyperlink जो है दोस्तों बनकर आ गया है। मैं सिंपली क्लोज कर देता हूँ इसको। क्लोज करने के बाद में जब भी इस hyperlink पे जा रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे एक एडिट का ये ऑप्शन बार बार इनेबल्ड, बार बार इनेबल्ड हो रहा है। जैसे ही कर्सर लेके जाता हूँ तभी आ जाता है। तो इसके बाद ये जो की बन रही है एक रिंच टाइप, इस पर एडिट पे मुझे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले ही मुझे डेस्टिनेशन पूछता है कि भाई जब इस पे आप क्लिक करोगे तो खुलना क्या चाहिए, तो बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं है। स्टैटिक लिंक के लिए हमने वीडियो पहले भी बनाई है, स्टैटिक लिंक कैसे निकालते हैं दोस्तों, दो तीन मिनट की वीडियो आप प्लीज़ उसे देखिएगा ज़रूर। मैंने दो तीन वीडियो पहले ही उसको आपके लिए लॉन्च किया था, तो वो स्टैटिक लिंक यहाँ पे लाके मैंने पेस्ट कर दिया है, ठीक है, अभी के लिए अप्लाई कर दिया है। अब चलते हैं डिस्प्ले ऑप्शन पे। जैसे ही डिस्प्ले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा दोस्तों, कुछ एक सेटिंग्स और जाएंगे, जो आपने डेस्टिनेशन में दिया था वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गया। दोस्तों टारगेट फ्रेम में आपको रखना है क्या, ब्लैंक। क्यों रखना है ये आपको यहाँ समझना चाहिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ ब्लैंक नहीं रखता हूँ और जब मैं अपने डैशबोर्ड पे आकर के अपने इस report के लिंक पे क्लिक करूँगा तो ये सेम मेरे को, सेम टैब पे मेरे को मेरी report को रन करा देगा। फिर मुझे वापस आने के लिए अपना बैक वाला जो कीवर्ड है वो यूज़ करना पड़ेगा। तो बेटर है कि जब भी मैं hyperlink पे क्लिक करूं ये एक टारगेट पेज खोल दे और वो पेज ब्लैंक हो और उस पेज पे मेरी report रन हो जाए। तो यहाँ पे मैं ब्लैंक दे लेता हूँ। टेक्स्ट के अंदर कुछ नहीं है, आप अपनी report का नाम दे सकते हैं, जो भी आपकी report का नाम है। तो यहाँ पे मेरी सिंगल पैरामीटर एक report है, सेलेक्ट टेक्स्ट report या एक्सप्रेशन बिल्डर, कुछ भी आप लेकर के एक यहाँ पर डाल देंगे। एक्सप्रेशन बिल्डर के अंदर एक्सप्रेशन आ जाएगा। यहाँ पर सिंपली मैं डाल देता हूँ क्या अपनी report का नाम। तो मेरी report का नाम क्या है, मेरी report का नाम है single parameter based report something कुछ। एक बार देख लेते हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। तो एक बार जल्दी से देख लेते हैं कि मेरी report का नाम क्या है। मुझे जाना होगा कहाँ पर, मुझे जाना होगा सीधे सीधे होम, होम के थ्रू जाना होगा अपने report है। देख लेता हूँ दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए। ये टूल्स पे आया और report एंड एनालिसिस पे आया, ब्राउज कैटलॉग पे जाऊँगा सिंपल सीधे ब्राउज कैटलॉग पे, और यहाँ पर सबसे ऊपर जो report आ रही होगी दोस्तों वो report मैंने ली है। तो यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ इस report को। जैसे ही ओपन करता हूँ report का नाम मुझे सिंपली ये दिख जाता है, AP invoice parameter single parameter report. तो कुछ कंफ्यूजन नहीं है, सिंपली इस नाम को लेना है मुझे और यहाँ पर अपने डाल देना है। इसको मैं टेस्ट भी कर सकता हूँ, ओके भी कर सकता हूँ, ये ओके कर देता हूँ इसको। सिंपली जैसे ही अप्लाई के ऊपर क्लिक करता हूँ दोस्तों, आप देखेंगे नीचे AP invoice report single parameter नाम की आपको पीछे आपका जो hyperlink था वो इस नाम से आने लगता है। स्टाइल में जाकर के आप कुछ भी कर सकते हैं कि जो hyperlink है वो कैसे कलर का दिखाई दे। लेट से मैं कहता हूँ कि डार्क ब्लू कलर का मुझे यहाँ पे दिखाई दे या ब्लैक कलर का देते हैं। लेट से मैं ब्लू कलर का एक दे दिया। बैकग्राउंड कलर कुछ नहीं देना है, विड्थ हाइट कुछ नहीं देना है। फॉन्ट अगर आप देना चाहते हैं थोड़ा सा तो फॉन्ट आप दे सकते हैं। लेट से फॉन्ट साइज़ यहाँ पे मैं बोल देता हूँ ट्वेल्व पिक्सल दे लेता हूँ, ट्वेल्व जो पिक्सल है, 12 पिक्सल दे दिया। बोल्ड कर देते हैं, थोड़ा दिखने में इजी रहेगा। टॉप पे देना है, बॉटम पे देना है, कहाँ देना है, आप किसी भी तरीके से दे सकते हैं। अप्लाई कर देता हूँ। अप्लाई करने के बाद देखिए आपको ये ब्लू, बाद देखिए आपको ये ब्लू कलर का भी दिख गया और बोल्ड भी दिखाई दे गया और ओके कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप देखोगे तो डैशबोर्ड में मेरा ये एक सिंपल hyperlink यहाँ चल गया है। इसको चेक भी कर सकते हैं अभी, क्योंकि देखिए मैं उसी यूज़र से लॉग इन हूँ तो और उसी यूज़र पे मैं चेंजेस भी कर रहा हूँ। अभी के लिए सिंपली इस पर क्लिक करूँगा तो मेरे एक अलग टैब में report चल जाएगी। जैसे मैं दबाता हूँ देखिए एक अलग टैब यहाँ पे खुल गया है, वो report यहाँ आ गई है। और report आने के बाद में कुछ नहीं करना है मुझे। अगर मैं यहाँ पे कुछ एक इनवॉइसेस सेलेक्ट कर लेता हूँ, लेट से ऑल हटा देता हूँ और ऊपर की दो इनवॉइसेस सेलेक्ट कर लेता हूँ, अप्लाई करता हूँ तो report का आउटपुट भी दोस्तों मुझे इसी वाली विंडो पर दिख जाएगा। ये मैं रिफ़्रेश करता हूँ, रिफ़्रेश करने पे देखिए मुझे report का आउटपुट दोस्तों यहाँ पे ईजिली दिख गया। तो ये मेरा hyperlink यहाँ पे बन गया। अब क्या करते हैं, अब अपने जो सैंड बॉक्स है उसको अप्लाई करके और एक बार क्लोज कर देते हैं। तो hyperlink लगाने का जो तरीका था दोस्तों वो तो एक्चुअली इतना ही था। चलते हैं सैंड बॉक्स के अंदर, पब्लिश करते हैं एक बार इस सैंड बॉक्स को और देखते हैं कि क्या-क्या चेंजेस यहाँ पे हो गए। तो ये, तो ये मैंने पब्लिश किए, येस किया और यहाँ पर ये बताता भी है कि आपने क्या चेंजेस किए हैं, क्या डिटेलिंग है, किस तरीके से सारी चीज़ें बताता है। और अब मैं श्योर हूँ कि जो चेंजेस मैंने किए हैं ये मुझे सिस्टम पर लेके जाने हैं। तो एक्शन भी मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, एक्शन भी लीव नहीं करना है मुझे, पब्लिश करना है, तो ये मैं यहाँ पे पब्लिश कर देता हूँ। जैसे ही पब्लिश करता हूँ वो एक बार और मेरे से कंफर्मेशन माँगता है, यस मैंने कंफर्मेशन दे दिया है। और अब कंफर्मेशन देने के बाद में ये चीज़ मेरी सिस्टम पर इम्पैक्ट कर जाएगी और ऊपर से मेरी येलो लाइन भी जो है दोस्तों वो भी यहाँ पे रिमूव हो जाएगी। अब एक बार जा कर के देख लेते हैं, होम विंडो पे जाते हैं। होम विंडो पे मुझे कहीं पर कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। कहाँ पे मुझे जाना है अपने डैशबोर्ड पे, तो डैशबोर्ड कहाँ था मेरा, अदर्स में मेरा डैशबोर्ड लगा हुआ है। अदर्स में गया, माई डैशबोर्ड पे गया और माई डैशबोर्ड पे मुझे मेरा एक hyperlink देखिए दोस्तों ये दिखाई दे रहा है। तो एक छोटा सा कंसेप्ट था जहाँ पर हम किसी भी अपने बने हुए कस्टम पेज को या अपनी किसी भी तरीके की जो रिपोर्ट्स हैं, डैशबोर्ड्स हैं, किसी भी चीज़ का hyperlink अपने डैशबोर्ड पे क्रिएट कर सकते हैं। सो दोस्तों छोटा सा एग्जाम्पल मुझे लगा आपको आना चाहिए। अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरी छोटी सी मुहिम को सपोर्ट करने के लिए, मुझे मोटिवेट करने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, सो that मैं इसी तरीके से आपके लिए नॉलेज वाली वीडियोस लगातार बनाता रहूं। थैंक यू सो मच दोस्तों, फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ।